दाली मेरे शाम पर जिस दम नाजर सजाद ने दाली मेरे शाम पर जिस दम नाजर सजाद ने चाक करके रख दिया उसका जिगर सजाद ने सात सो कुरसी नशीनों को पसीना गया अपने खुत्बे का दिखाया ये असर सजाद ने दाली मेरे शाम पर हजराद च्छैमिसरा मरहूम नासिर हुसें के हवाले से पेश करने जा रहा हूं मुलादा फरमाईएगा ये जाली मेरे शाम पर उप्सक्राद च्छैमिसरा मुलाद ये जाली मेरे शाम परमाईएगा ये जाली मेरे शाम ने रहा हूं हम दे बारी जिकर महभूब खुदा की रोशनी हम दे बारी जिकर महभूब खुदा की रोशनी हुपे है दर उल पते आले बार की रोशनी दामने दिल में सजाके करबला की रोशनी और माथे पे लिए खुदा की रोशनी मक्परत का सारसर माया लिये नासिर हुसै ले गए हैं अपनी किसमत का लिखा नासिर हुसै हम दे बारी जिकरे हम दे खुदा की रोशनी हम हम आफ़ा दरा से गुजारिश है कि एक मरतवा सुरे अंदों तीन मरतवा के इतिलावत फर्मा कर मरहूम नासिर हुसेन इबने इजहार हुसेन मरहूम इजहार हुसेन मरहूम की रूह को बख्षत इजहार हुसेन इबने नहां रसलो हात वैंजी आ फजया फजालाट हजरा ते से पिछटेए भजी देखेटिए फज्राट नारे सल्वाद वेजिया फद्राद लामाश अल्याला मुहम्मद वाल मुहम्माद हम चे रागे घमे शाब दीर जलाएंगे जुरूर हम चे रागे हमें शाब दीर जलाएंगे जुरूर आग बातिल के कलेजे में लगाएंगे जुरूर हम चेराएंगे हमें, शब भीर जलाएंगे जुरूर, हम चेराएंगे हमें जब भी बच्चों को पढ़ाएंगे इबादत का सबक, उनको मातम का सलिका भी सिखाएंगे जुरूर, हम चेराएंगे जुरूर, हम चेराएंगे जुरूर, हम चेराएंगे जुरूरूर, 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 हम च जाए जहरा सरो शबिर की चौकट पे जुकाएंगे दुरूरूरू हम चेराव गमे शबिर जलाएंगे दुरूरूरू हम चेराग गमें आदिया रोकना पाएंगे एरादा उनका आदिया रोकना पाएंगे एरादा उनका तादिया जिन को उठाना है उठाएंगे जुरू तादिया जिन को उठाना है उठाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें करे बाला अपनी खुली आखों से पढ़ने वाले करे बाला अपनी खुली आखों से पढ़ने वाले दास्ताने गमें शाप भी सुनाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें जान देखकर भी बचाएंगे विकार सजदा जान देखकर भी बचाएंगे विकार सजदा शाप ने जो कह दिया वो करके दिखाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें मार के शहतरी वैयत को तेरे मुह पे यजीर मार के शहतरी वैयत को तेरे मुह पे यजीर तेरी युकात जमाने को बताएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाम उसे आए हैं जो बुगज अली के बंदे शाम उसे आए हैं जो बुगज अली के बंदे कर्बला में वो लहु शह का बहाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें तैग शबीर की गरदन पे चलाने वाले तैग शबीर की गरदन पे चलाने वाले तौक सज़ाद की गरदन में पिहाएंगे जुरूर हम चेराग गमें शाप भी जलाएंगे जुरूर हम चेराग गमें है सितमगर तो दिखाएंगे लहू का भी असर एक भीमार को काटो पे चलाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे शाभी रदाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे रहे मुखाने लगे क्यों अहले हरम पर ये लई रहे मुखाने लगे क्यों अहले हरम पर ये लई सर पर रहे ना उने दर बार मिलाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे शाभी रदाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे मर गई शाम के जिन्दा में ओ घुट घुट के कमर मर गई शाम के जिन्दा में ओ घुट घुट के कमर खायकी जिसको वतन लोट के जाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे शाभी जलाएंगे जुरूर हम चेरागे घमे फातिहा हम चेरागे जुट के वातिहा वारिस इल्म इलाई वारिस इल्म इलाई है जनाब सजा सबर की पुष्ट पनाई है जनाब सजा वे बुनाहों की गवाई है जनाब सजा जल्म जालिम की तबाही है जनाब सजा जल्म जालिम की तबाही है जनाब सजा है जो दुष्ट नाम यजी देसी तमीजाद का नाब साबिरों में सरे फेरिस्ट है सजाद का नाब वारिसे इल्म इलाई है जनाब सजा किसने ओ जबत किया है जो किया आबिद ने किसने ओ दर्स दिया है जो दिया आबिद ने किसने ओधाव लिया है जो लिया आबिदे ने किसने तनवाप का सदपारा जवी पर देखा किसने मा बहनों को बलवे में खुले सर देखा वारिसे इल्म इलाई है जनाब साजाद बिड़िया पाओं में और तौक गले में पहने दुर खाते हुए ता शाम ये काटों पे चले दिल पे गिर जाते थी बिजिली जो कभी देखते थे नंगे सर बीबियों के हाथ पशे फुष्ट बंदे सदने पहुचाए थे इस दरजा शकीले इनको मुस्कुराते हुए देखा ना किसी ने इनको वारिसे इल्वारी साजाद गैद से छूट के रोते रहे 38 बराद अश्क रूमाल भी गोते रहे 38 बराद चुपिया दुल्लाह के पोते रहे 38 बराद वार कुप पार के होते रहे 38 बराद आकिरस चल ही गया वार सितंगारों का जहर से कर दिया दिल तुकड अजादारों का वारिसे इल्म इलाही है जनाब साजाद हो के मस्तमू मुझे ना को जो गहे जहन लेवा खानाए पात्म जहरा में फिरक हश्र उठाद सब मोहिब पीट रहे थे सरों सीना अपना हरम सरवर को नेल थे मसरूफ बोका आहो जारी का जो गुल दिल को हिला जाता था सद्म से हजरत बाकिर को गशा जाता था वारिसे इल्म इलाही है जनाब साजाद कोई कहता था कि हम दर्द हमारा न रहा हाए अपसोस यतीमों का सहारा न रहा प्यार था जिसको गरीबों से हो प्यारा न रहा जिसको है वापे न था जुल्म गवारा न रहा चुप है अलतीस बरस बाप को रोने वाला सोएगा कवर में दिन रात न सोने वाला वारिसे इलम इलाही है जनाब साजा गुस्ल सजाद को देने लग जब अहल अदा जिसमें मजलूम से मबलूस हुआ फट के जुदा पुश्ट पे उबरे थे दुरों के में शावा वैला पिंडलिया थी वरमालू दगला जखमी था खुनिरी सिता हुआ आया जो नजर जखमों से भर गाए मुमिनों के तल वो जगर जखमों से आखरी दो बन मुला दाओ आखरी दो बन मुला दाओ अजनाब साजाद मर्जियू हजरत बाकिर से किसी शख्स ने की सबर फड़ माईए मौला पर अल्ला हो नबी बाप को गुसलो कफन दी जीए है इबन अली करबला में तो ये नौबत भी ना आने पाई करबला में तो ये नौबत भी ना आने पाई गुसल प्यासों को गिरा तारे में अन दे न सके बापो सैयद सजाद का फन दे न सके वार से इल्में लाही है जनाब सजाद धूम से सैयद सजाद का लाशा उठा साथ सीनों सर पीटते सब अहल अजाद पहलुए हजरते शबर में जो लाशा रखा यादे शबीर में बाकिर का जिगर खून हुआ तुकले तुकले जो शहदी का बदल याद आया तुकले तुकले जो शहदी का बदल याद आया वार से इल्में एक मर्दवा सुरह हम दोर तीन मर्दवा सुरह खुलाब की दलावत परमा का इजहार हुसेन मर्भूम इबने यावर हुसेन की रूप विसाल परमाए एक का बाद में पढ़ा दीजिए पहले पढ़ा दीजिए वह रम्मा देख भाद में पुटए याद आख में पुटए याद आख वार श्रावत बाद आख में आख में आख में झाल आया साल्वात कि आए लगुटावे स्वांग आई मिन शेतान इल्वाइन इर्रजीम बिसम आल्लह रर्रहीम आल्हम्दलिल्ह रब आलमी वस्तलातु वस्तलाम आला सेद अल्म्या व अल्मुर्सलीन अभी बे खलूबना तभी बे नफूसना बिल्कासिम महम्मार अल्मुर्णी वस्तलातु वस्तलाम आल्ही तेविन अब्तारिन अल्मुर्समीन अल्मुर्मीन वल्णतु वल्ढ़हा हैं मजमिन वंकिर वजालही मुझासिव हुग के मृन आखायला यूम दीन अमा बाद वकत खाल लू तबारक वताला फी किताबही ल्मजीद फर्फान इल्हमीद वक्वलहु लहक्व वाजबु अस्दादिकिन बिस्व ललाह रह्मान रर्रहीम अमन हमिला सालिहन मिन्जकरन अश्दा होोन। कर दो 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 कर लाजो गजे वाज जड़ी पाँ सब्जाजा रह बाजब हनु जाजबकर वाजबकर पाज़ी यहा जजबकर वाज़। बाल बाल, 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 बाल झनला ये बनला सुरो लो लो अजसाँ Cरीक्षो, फिसकाlles की लो झनला सकारी आला से लो. झनला सहल को बनला समा लो. कर दो कर दून पूंग już, चने को से द oniूँ झाल कर दो कर दो कि घड़ा कि एैदान कर दो कि बिड़ाय क्वीं और भाल कौ-जाल। आपक्षनेखाया विंद नért amis ढ़योजार्ण ह Treaty Of Dios आपक्षनेखाया Engineering आपक्षनेखाय हुआ आपक्षनेखाया वो मौमिन है मिन जकरिन और उन्सा चाहे मर्द हो या औरत बेहतरी जिंदगी है उसके लिए दुनिया में भी और आखरत में भी अमल इसाले का माना और मफूम बहुत वसी है हर वो काम जो अल्ला की मर्जी के मताविक हो वो अमल इसाले है जो उसकी मर्जी के खलाब हो वो गहर इसाले है जो भी काम इनसान अंजाम देता है पांच सूरत है शरीयत में उसकी या वो फेल वाजिब है या वो हराम है या मकरू है या मुस्तहब है और या मुबा है वाजिब वो फेल है कि जिसका अंजाम देना फर्द है हर शक्स पर हराम वो फेल है कि जिसे बाद रहना रुकना ना करना हर शक्स पर फर्द है वाजिब को अंजाम दिया आजरो सवाब काबले मध़ काबले तारीब काबले सताइश है हराम को अंजाम दिया तो अजाब है जिल्लत है रुसुआई है दुनिया में भी है और आखरत में भी पेल हराम करने वाला ऐसा नहीं है कि सिर्फ आखरत में उसे दुनिया में भी जिल्लत और उस्वाई है मलन जुड बोलना कोई अच्छी बात है नई आखरत में नई दुनिया में भी नई अच्छी बात है जल्म करना की जीबे कोई अच्छी बात है दुनिया में भी खबी है मजम्मत करते हैं लोग और बहुत सारे गुनाह ऐसे हैं मक्रूव वो फेल है कि जिसको आप अन्जाम ना दें अन्ला की रिजा की खातिर तो आपको सवाब मिलेगा और अगर अन्जाम दे दिया तो क्या? कोई अजाब नहीं है किसी ने मक्रूव फेल अन्जाम दे दिया तो उस पर अजाब नहीं है मुस्तहब वो फेल है कि जिसको अन्जाम दिया तो उस पर अजरो सवाब है और नहीं किया तो कोई अजाब नहीं है मुस्तहब किसी ने नमाद पंजगाना पढ़ता है नमाद शब नहीं पढ़ी नहीं पढ़ता है तो अजाब नहीं है पढ़ता है तो बे इंतहा अजर उसवाब रखा गया है बे इंतहा अजर उसवाब नमाज शब्का शेरा नूरानी हो जाता है रिस्क बढ़ता है अल्ला की नजर में उसका मकाम बाला और बुजूर्ग होता है मुत्तकीन में शुमार होता है ख़दावंद आलम उसके गुनाहों को बख्ष देता है नमाज शब्की बरकर तक्वे की मन्जिल इन्सान एक पेल है मुबाह मुबाह पेल ना अजर उसवाब है और ना गुना है लेकिन ये मुबाह भी बाईसे अजर उसवाब बन जाता है मसले एक आदमी खाना नियत इस नियत से खा रहा है कि खाना खाओं जिसम में ताकत रहे ताकि अल्ला की अबादत करूँ इस पर अजर उसवाब मिलेगा उसको एक आदमी पानी इस लिए पी रहा है कि पानी पिऊँ ताकि जिसम को सकुन मिले और अल्ला की अबादत करूँ अल्ला का खिकर करूँ अल्ला की तारीफ करूँ उस पर भी अजर उसवाब रखा गया है पाँच सूरत से अंसान का अमल खाली नहीं है हर शक पुरान भी कह रहा है बेशक इनसान लफी खुस्क इल्ला लजीन आमनु आमलु स्सालिहात वत्वासो बिलहक वत्वासो बिस्व बेशक इनसान और इनसानियत घाटे में हैं मगर वो लोग कि जो इमान ले आए और अमल सालिह अंजाम दिया इमान और अमल सालिह दो चीज़ है अलग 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 नहीं हैं दोनों एक हैं जिस तरीके से रूँ और जिस्म है अगर जिस्म उसे रूँ निकल जाए तो जिस्म फासिद हो जाता है अगर इमान में अमल सालिह न हो तो वो इमान बे रूँ का है बे जान का है एक सल्वाद भेजिएकों महमद आले महमद को त्वासों सॉमिल-हिं MY त्वासों विस्साब जो हक और सबर का इलान करते हैं हक और शबर की वसीयत करते हैं अमाले साले ख待 भौणाओन ए आलम किया हैं किसी भी इनसान से मुस्तहब के बारे में सवाल नहीं होगा मकरू के बारे में सवाल नहीं होगा सवाल का है का होगा वाजिब से होगा और हराम से होगा कि क्या चीज हमने तुम पर वाजिब की थी और किस चीज से तुम को रोका गया था क्या तुमने अंजाम दिया है वाकें सक्त मरला इन्सान के लिए कि इन्सान इस तरह से जो है एक सलवाद बेजिए कि मुहम्मद वाल मुहम्मद लकिन जतने भी अमल हैं इन्सान के अगर मुहम्मद अली नहीं या एल वहत नहीं तो सारे अमल वेकार है सारे अमल वेकार नभी अल्ला मजद नभी के अंदर खुदवा दे रहे हैं एक शख्स मजद में दाखिल हुआ सवाल करता है या नभी अल्ला क्या जन्नत में जाऊंगा का नहीं जाएगा का नेक अमल करता हूँ का नहीं जाएगा का यतीमों की परवरिश करता हूँ का नहीं जाएगा का बेवाओं की रोजी रोटी चलाता हूँ का नहीं जाएगा, का माबाप के साथ नेकी करता हूँ, का नहीं जाएगा, का नमाज पढ़ता हूँ, का नहीं जाएगा, का उम्रा किया है, का नहीं जाएगा, का हच किया है, नहीं जाएगा काया नभी ल्ला तमाम नेक काम अंजाम देता हूँ नभी ने फर्माया देखो दुनिया के तमाम नेक काम इन्सान अंजाम दे और उसके दिल में महबतِ अली नहीं है तो जन्नत की खुजबू नहीं सुंचकता हो जन्नत की खुजबू नहीं सुंचकता नभी ने फर्माया सफा मर्वा के दर्मियान एराम के लबास में कोहे अबुक वबाइस के वरावा खेरात करे और तमाम अच्छे आमाल अंजाम दे खाने कावा का पर्दा पकड़े हुए मारा जाए शहीद किया जाए और अगर अली की महबत दिल में नहीं है तो वो जहन्नमी है वो जहन्नमी है एक सलवाद भेजिए महम्मद वाले महम्मद पर भाई महबत अली पर अतना जोर क्यों बुगज अली पर पर परवरिश होती थी बच्चों की हाक्मे शाम के दोर में अली की दुश्मनी बच्चों के दिल में डाली जाती थी हाक्मे शाम का एक मुशीर था उसने मश्वरा दिया कि का का ये जतने बुजर्ग लोग है साब तुमको छोड़के चले जाएंगे का क्यों का तुम्हारे पाद दौलत है जब तक दौलत इनको दे रहे हो तब तक ये रहेंगे और जिस दिन बंद कर दोगे सब हज़रत अली के साथ चले जाएंगे का क्यों का तुम्हारे पाद दौलत है तुम दौलत दे रहे हो इमान तुम्हारे पाद पहले ही से नहीं है जब तुम्हारे पास दौलत खतम हो जाएगी तो ये सब जतने लोग हैं सब चले जाएंगे अली के पास कि अब दौलत नहीं मिल ले तो कम तकम चलो इमान ही ले लें कुल इमान के पास चल कर एक सलवाद भेजिए कि महम्मद हो आले महम्मद कर का फिर का ये जो बुजर्ग लोग है ना ये सब ली के मनजलत को जानते हैं तुम अपने बच्चों की परवरिश करो दुश्मनी ये ली पर बुख्ज ली पर इनकी तब जाके तुम को जो है पच्चीस साल के बाद इसका नतीजा मिलेगा का क्या करें का अब बगरी के बच्चा तक्सीम कर दो सूबा में और शाम को छीं लो बच्चों से अन्वद बिल्लह को एक शातीर एक बदमाश न्वद बिल्ला अली है जो तुमारे बगरी की बच्चे को छीं ले गया दुश्मनी दिल में डाली जा रही है परवरिश की जा रही है दुश्मनी अली पर लोगों की इसलिए हमारे हाँ अलमा महबत अली को अली से उल्पत अली से अकीदत अली से महबत उसको बयान करते हैं बच्चों को कि अपने बच्चों की परवरिश जो करो वो महबत अली पर करो महबत अले बच्चों की फजीलत क्या है अले बच्चों की इस्ज़त क्या है अले बच्चों को पहचानो अहिमा को पहचानो हजरत अली को पहचानो इमाम हसन को पहचानो इमाम हुसेन को पहचानो उनके फजायल को सुनो उनके करामात को सुनो उनके मौजज़ात को सुनो अली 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 खेर है अली अद्ल है अली तक्वा है अली हक पे नहीं है अली हाक है हक पे नहीं अली अद्ल नहीं अली अद्ल है अली मुत्तकी नहीं अली तक्वा है अली आलिम नहीं अली इल्म है अली का मुकाबला नहीं अली दुनिया से गए अदल चला गया अली दुनिया से गए तक्वा चला गया अली दुनिया से गए खैर चला गया तमाम लोगों ने बुकारा अंबिया ने बुकारा अली अवसिया ने बुकारा ली, मुत्तकीन ने बुकारा ली, साहमीन ने बुकारा ली, सादकीन ने बुकारा ली, गरीबों ने बुकारा ली, अमीरों ने बुकारा ली, मजलूम ने बुकारा ली, यतीम ने बुकारा ली, वेवाओं ने बुकारा ली, मिस्कीनों ने बुकारा ल मुसीबस जदा ने पुकारा अली लोह ने पुकारा अली कलम ने पुकारा अली मलाइक ने पुकारा अली आदम ने पुकारा अली इसा ने पुकारा अली इबराहीम ने पुकारा अली इसमाईल ने पुकारा अली अली, अली, अली सबने अली को बुलाया अली अली मुजिजा है आप अधिशों की किताब जो पढ़ें एक अधिश मैंने देखी और सुनी भी उलमा से कि जहां जिकर अली हो वहां इनसान अगर दूआ मांग रहा है तो खुदावंद आलम उसकी दूआ को गुबूल करता है वो दूआ मुस्तजाब होती है और यकीनन मौला एक काइनात अली अभी तालिब तश्रीब लाते हैं नभी लाज़ भरमाते हैं या नभी लाज़ मेरे लिए भी दूआ कर दीजे नभी ने दोनों हाथों को बुलंद किया और फरमाया पालने वाले पालने वाले तू तू जो तेरी जलालत और इज़त का वास्ता अली पर अपनी रहमते नाजिल कर अली के सदके में मौला कहने लगे या नभी लाज़ ये अजीब दूआ है आपने अजीब दूआ दी अरे आप कहते हसन के सदके में आप कहते रसूल के सदके में, आप कहते फातिमा के सदके में, आप कहते हुसाइन के सदके में, मेरे लिए दुआ, मेरे तवस्यू से, मेरे लिए दुआ, मेरे जो है वसीले से, ये बात समझ में नहीं आई, मैं ररसूल ने फरमाया आली मैंने काइनाथ की तंगाम मखलूकाथ पर नजर की और अल्ला की नजर में तुमसे जादा महभूब किसी मखलूक को नहीं पाया इसलिए मैंने तुम्हारे लिए दोआ, तुम्हारे तोसू से किया है एक सलवाद भाज़े को मुहंवत वाले मुहंमत है। आए भी मुलाई काइनात जंग कर रहे हैं एक शक्स अली से लड़ रहा है और कुरान पढ़ रहा है कुरान नातिक से कुरान पढ़ पढ़ के लड़ रहा है कुरान के साथ कहां आए ये रसूल ने फरमाया अली उमाल कुरान वल कुरान उमाल अली अली कुरान के साथ है, कुरान अली के साथ है कुरान पढ़ रहा है और सूरे नबा की तिलावत कर रहा है सूरे नबा की मौला ने तलवार रोक दी पुझा ये सूरे नबा जो पढ़ रहा है, जो आयत पढ़ रहा है इसका माना और मतलब भी जानता है का माना मतलब नहीं जानते माना मतलब से नहीं है बहेंस हमको तो सिर्फ तलावत का हुक्म दिया गया है माना मतलब हमें नहीं बताया जाता का इसका माना कौन है इसका मफूम कौन है इसका मिजदा कौन है मैदानِ कियामत में एक बुद्र खबर के बारे में सवाल होगा तुम से तुम जानते हो बुद्र खबर क्या है का हम नहीं जानते है का उसे मुराद मैं हूँ अली इबन अभी तालीव एक चलवाद बेजिए मुहम्मद वा आले मुहम्मद पर बताया मुला ने कदमों में आगे गिर गया कहा मुझे नहीं पता था आयत पढ़के अमिजदा के आयत से लड़ रहा है मुला एक काइनात जंग में जब जाते थे तो ऐसा नहीं ते तलवार चलाने लगते थे बाद शुरू कर दे काटना एक तरफ से अली लोगों को मारने नहीं आये है अली जिन्दगी देने आये है अली हयात देने आये है अली हिदायत करने आये है बाई उमर इबन अब्दवद इतना बड़ा पहलवान जंग खंदक में आया तो मुला ने फोरान तलवार नहीं मारी आया मारा बस उड़ गई गर्दन, नहीं का लोड जा जिन्दा रहे चला जा वापस जिन्दा रहे का वापस जो हूँ अरब के ओरतें हसेंगे काफिर है, गहरतदार है, भाग नहीं रहा है भगोड़ा नहीं है, एक सलवाद भेजिए महम्मद वाले महम्मद पर नहीं जा रहा है मौला ने कहा कलमा पढ़ ले, जिन्दा रहे देखो, अली जिन्दगी दे रहे हैं मैदान जंग में कलमा पढ़, जिन्दा रहे कलमा पढ़ ले ये कैसे हो सकता है कलमा पढ़ लूँ नहीं सिंदगी दे रहे हैं अली मैदान जंग में हर जंग में आप देखें मौला एकाइना जंग सिफीन जब हुई माविया से तो मौला एकाइना तक तक जंग नहीं शुरू किये तो जो अली के साथ आये थे वो बोले कहने लगे या तो अली जो है जंग से डर रहे हैं और या जो है हाकिम शाम माविया को हक पर समझ रहे हैं तो मौला एकाइनात के जो कुछ खरीबी सहावी थे उन्होंने आकर शिकायत की कि मौला आपके पीट पीछे लोग ऐसी बातें करते हैं और कहते हैं कि अली डर रहे हैं और अगर जंग नहीं शुरू कर रहे हैं तो या उसको हक पर समझ रहे हैं इसलिए नहीं लड़ रहे हैं मौला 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 आए और मौला करका दोनों बातें गलत हैं ना अली जंग से डर रहे हैं और ना उसको हक पर समझ रहे हैं जंग से अगर डरना होता तो अली बच्पने में डरते जवानी में डरते नौजवानी में डरते जिसकी पूरी अम्र जो है जंग जदाल में गुजरी हो एक दो जंग नहीं हर जंग में यको तनहा फर्दे फरीद मुश्रकीन और काफरीन का सरकलम करने वाला अली वो बच्पने में डरता जवानी में डरता नौजवानी में डरता अब तो बूड़ा हो चुका हूँ अब तो बूड़ा हो चुका हूँ इसी मौके पे मौला एकाइना अपने इर्शाद फरमाया था अली इबन अभी तालिब का लाल मौत से ऐसे मानूस है जैसे एक शीर खार बच्चा पिस्तान मादर से मानूस होता है एक चलवाद भीजिए एक मौम्मद वाले मौम्मद पर काहक पे भी नहीं समझ रहे हैं हम इंतजार इसलिए कर रहे हैं कि शायद कोई उदर ऐसा शख्स हो कि जो मेरे हदायत करने से हदायत पाकर मेरी तरफ चला आए मेरे पास चला आए इमान ले आए इनसान बन जाए आदम बन जाए इसलिए इनतजार कर रहा हूँ मौला एकाइनात हर जंग में आप देखें दरना वरना नहीं शेख मुफीद अलही रह्मा लिखते हैं मौला एकाइनात के जिस्म पर एक हजार तलवारों और नैजों के जख्म थे भई आज जो है इवार्ट दिया जाता है तमगा दिया जाता है कहा ये बहुत बड़े आलिम हैं बहुत बड़े पलतपी हैं बहुत बड़े खिलाडी हैं बहुत बड़े डाक्टर हैं उस जमाने में बहादूर इनसान जो होता था उसके जिस्म पर जख्म देखे जाते थे कि कि तने जंग में गया है जो इसको जख्म लगा है अरे बाई जो जंग में गया होगा उसी को तो जखम लगेगा जो कभी गया ही नहीं उसको कहां से जखम लगेगा एक सलवाद भेजिए गा मौम्मद वाल मौम्मद पर एक हजार जख्ञ अली के जिस्म पर तलवारों के हैं और नेजे के हैं अली तयव अली ताहिर अली पाकीजा जो भी इन से मनसूब हो गया जिसके दिल में इनकी महब्बत आगई दुनिया भूल जाता है फिर दुनिया उनिया कुछ नहीं हाश में मिर्काल हाश में मिर्काल मिर्काल कहते हैं तूलानी नेज़ा जो लेकर चलने वाला नाम उसका है हाश मिबन अतबा अतबा को जानते हैं कौन हैं अतबा वही शक्स है कि जिसने रसूल के उपर पत्थर फेका था और रसूल के चेहरे पे जो खुद बनधा था उसकी कड़िया तोटकर और दंदाने मुबारक नभी का शहीद हो गया और खुन जारी हो गया उसी का ये बेटा है जो नभी का दुश्मन है जो नभी का दुश्मन है उसका ये बेटा है अली का चाहने वाला है अली का चाहने वाला हाश मिर्काल हाश मिबन अतबा अली के साथ जंग कर रहा है का मौला आपके ख़दमों में शहीद होना चाहता हूँ शहादत का मेरे चाहने वाले कोई वसीयत हो तो बयान करो का मौला वसीयत क्या एक बात जरूर कहना चाहता हूँ अगर पूरी काइनात की हकूमत दी जाए और मुझसे कहा जाए कि दुश्मन अली से हाथ मिला लो तो मैं हाथ मिलाना गवारा नहीं करूंगा उसके साथ बैठना गवारा नहीं करूंगा दुश्मन अली के साथ ऐसा चाहने वाला है हाशिम इबन अतवा जंग में आया देखा एक शक्त मौला य काइनात को बुरा बला कहे रहा है गाली दे रहा है तलवार रोक दी पूछा मेरे मौला क्यों बुरा बला कहे रहा है का तेरे मौला को इसलिए बुरा बला कहे रहा हूं कि नमाज नहीं पढ़ता तेरे मौला अली नमाज नहीं पढ़ते अली नमाज नहीं पढ़ते तो कोई नमाज नहीं पढ़ता साब बे नमाजी एक एक हजार रकत रात को नमाज पढ़ने वाला दिन को रोजा रखने वाला उसको कहरा है नमाज नहीं पढ़ता ये प्रोबगंडा किया गया था ये अफवाः फैलाई गई थी मौला एक काईनात के खलाफ अफवाः का और दूसरी वज़ा का खलीब एसोम के गातिल है अली ये भी एक लजाम तोमत बहतान हाशिम इबने अद्वाब आजरते हैं सल्मान इदर आओ, अबुजर इदर आओ, कंबर इदर सुपर अद्वा कहता है उसे इनके चेहरों को देखो काई तो आविध हैं तो अल्लावाले हैं इनके जबीने मुबारक पर सिज्दों के निशान हैं इनके आँखों में हलके पड़े हैं अबादत नुमाया है चेहरों से की ये आविध हैं ये मुत्तकी हैं ये परहेजगार हैं कौन हैं का नहीं जानता हूं का ये सब अली के खुलाम हैं अरे जब खुलाम ऐसे होंगे तो मौला कैसा होगा एक सलवाद भेजियेगा महम्मद औा आले महम्मद अको जब खुलाम ऐसे हैं तो मौला कैसा देखो ना खुलामों को देखो पहले चाइने वालों को देखा जाता है कैसे हैं चाइने वाले मुत्तकी परहिजगार अली के चाइने वाले हकीकी अली का चाइने वाला वही है तक्वा परहिजगारी अले बैद की सीरा रहन सहन उनकी जिन्दगी पूरी जिन्दगी अले बैद की तयब पाकिजा यह नहीं सिर्फ मौला काइनात की जिन्दगी इमाम हसन की जिन्दगी इमाम हुसेन की जिन्दगी चौते इमाम की जिन्दगी तिसरे इमाम की जिन्दगी छटे इमाम की जिन्दगी और इमा सब को देख लीजिए सब की जिन्दगी नमूने अमल है हर इनसान के लिए वाकियन खुश्किसमत हैं आप कि आपने ऐसे को इमाम माना है कि आप का सर कहीं जुकता नहीं है आप जलील नहीं होते हैं कहीं विजाए जहां नाम लीजिए जिस बजम में जी चाहे अपने इमाम का नाम लीजिए आप सुर्खरू होंगे कहीं आपका सर नीजा नहीं होगा ऐसे को हादी बनाया है ऐसे को रहनुमा बनाया है ऐसे को इमाम बनाया है ऐसे को आखा माना है ऐसे को मौला माना है जो मुत्तकी है परहेजगार है इमामल मुत्तकीन है यासूब الدین है मुला एकाइनात की महबब तो ले जाएंगे आमाल अली की महबब पर अली की महबब पर तुम्हारा इमान तुला जाएगा मुभबतِ अली नहीं है तो साब बेकार अहल सुन्नत और जमात के हाँ भी हदिछ है परवाने निजात अली देंगे सिराते जवाज देंगे जवाज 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 पासपोर्ट को कहते हैं पासपोर्ट हली के हाथ का मिलेगा तब आप जन्नत में दाकिल होंगे जो लोग बाहर जाते हैं उन्हों देखा होगा सबसे पहले क्या मांगते हैं एरपोर्ट पे पासपोर्ट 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 इमिगरेशन पर क्या देखते हैं पासपोर्ट लाव पासपोर्ट महर देखाऊ वीजा देखाऊ वीजा महर जब देख लेते हैं तब अटैची देखते हैं कि अटैची में क्या है शरस है भांग है अफीम है सोना है, चांदी है, हीरे जवाहरात है क्या रखा है अटैची में तब अटैची देखते हैं अमाज जिसके पास पासपोर्ट नहीं होता उसकी अटैची नहीं देखी जाती मैदान इक खियामत में भी यही होगा सबसे पहले अली के नम का परवाना मांगा जाएगा जब परवाना दोगे तब तुमारी नमाज देखी जाएगी तुमारा रोजा देखा जाएगा, तुमारा हज देखा जाएगा तुमारा खुम देखा जाएगा, तुमारी जकात देखी जाएगी तुम्हारे आमाल देखे जाएंगे, तुम्हारे खेराद देखे जाएंगे, तुम्हारे सदकात देखे जाएंगे, और अगर पर्माना नहीं है तो कुछ नहीं, बंद के बंद, सीधा जहन्नम में, एक सीधा जहन्नम में, एक सीधा जन्नत में, कुल लोगों के लिए मीजान आमल लगेगा आमाल तोले जाएंगे तुमारे महबत अली पर अली की महबत या ली हुब का इमान बुग्द का कुफर वनिफाक अली तुमारी महबत इमान है इमान की दलील नहीं है इमान है मौला की महबत वाकर मौमिन जो हो नहीं हो सकता है अगर अली की महबत दिल में नही हो सकता वो कभी भी मौमिन मौमिन वही है कि जिसके दिल में अली की महबत अली की महबत नहीं है तो फिर कोई जन्नत कोई जहन्नम इसलिए नहीं बनाई गई है जन्नत जहन्नम इसलिए बनाई ही गई है कि परखा जाए तोला जाए अगर पूरी काइनात अली की महबत पर जमा हो जाती तो जहन्नम खलक ना होती जहन्नम तो दुश्मन अली के लिए खलक हुई है पैदा हुई है ताकि उसमें जाए जले जहन्नम भी फखर करता है कि हम दुश्मन अली को जलाएंगे जन्नत फखर करती है कि इसमें अली के चाहने वाले जहन्नम फखर कर रहा है कि इसमें दुश्मन अली जलेगा सब को फखर है अली पर कावा को फख मेना को फख हरम को फख हिलो हरम को फख अंबिया को फख आउसिया को फख मुत्तकीन को फख मानने वालों को फख चाहने वालों को फख साफ फखर कर रहें जात अली पर जात अली पर फखर है अली का नामी मौजज़ा है अली मजहर अजाइब है अजाइबात के मालिक अली है मौजज़ात के मालिक अली है सल्मान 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 नजलूनानि रुभूबियत सल्मान देखो मुझे रवना कहना बाकी जो जी चाहे कहना सलमान हम खुदा के सिर मकनून है सलमान हम खुदा के राज है सलमान हम अवल है हम आखिर है हम जाहिर है हम बातिन है सलमान तुम करवटें बदल रहे हो अगर तमाम फजाल और कमालाद बयान कर दूँ तो तुम मुझे दीवाना और मजनून समझने लगोगे सलमान क्यों परेशान हो सलमान क्यों तुम्हें अतनी परेशानी हो रही है सलमान मुझे रब ना कहना मैं रब नहीं हूँ मैं खालिक नहीं हूँ मैं माबूद नहीं हूँ मैं मज्यूद नहीं हूँ सल्मान नहीं समझ पाए अली को दूसरा कौन समझेगा सल्मान कोई ऐसी वैसी शक्सियत का नाम नहीं है सल्मान मुर्दों से बादे करते हैं मुर्दों को जिन्दा करते हैं सल्मान तैयल अर्ज करते हैं सल्मान मौज़ात के मालिक हैं सल्मान करामात के मालिक है सल्मान नभी के सहावी है इमान के दस दर्जे पर फाइज है वो नहीं पहचान पाइज सल्मान अली को आज का इंसान क्या पहचानेगा कोई नहीं जान सकता अली अकेले हैं अली वाहिद हैं अली पर्द परीद हैं अली का कोई नहमिस्ल है, नह कोई हमपला है, नह कोई मुकाबिल है, अली को तनहा है, अली का कोई हमपला नहीं है, इस काइनात में, चलवाद भेजिए को महम्मद और आले महम्मद, पूरी जिन्दगी पाकिजा जिन्दगी है, अली की, अहले सुन्नत वल जमात की छे किताबें मौतबर है सही बुखारी सही मुस्लिम तिर्मिजी सुनने माजा सुनने दाउ सुनने निसाई निसाई के लिखने वाले ने किताब लिखी मनाकिब अली इबन अबी तालिब और उसमें साब हदीशें जमा की अना मदीनत अल्म वाली उन बाबोहा अना दार अल्हिकमत वाली उन बाबोहा अना दार अल्हुदा वाली उन बाबोहा अना वाली मिन नूर वाहित अल्यू मा अल्कुरान वाल्कुरान मा अल्ली अल्हक माल अली वला अल्हक या अली हुबका इमान बुग्दका कुफरुन वनेफाद तमाम हदीशे जो रसूल ने अली के बारे में इर्शाद फर्माई थी सब लिख की उसने और लिख कर शाम गया वो तो शाम में उसको पकड़ा लोगों ने और कहा तुमें और कोई नहीं मिला कि जिसके बारे में किताब तुमने लिखी हो तुमको अली मिले तो उसने कहा अगर किसी के बारे में रसूल की कोई हदीश हो तो बताओ हम किताब लिख देंगे कहा कुछ है नहीं कहा कुछ नहीं है रसूल ने किसी के लिए कुछ नहीं कहा है सिर्फ अली के लिए कहा है जो कुछ कहा है कहा कि मैं शाम कहा कुछ नहीं एक हदीस नहीं है कहा हदीस नहीं है जो हदीसे हैं कहा वो जाली हैं नकली हैं गड़ी हुई हैं जैसे जाली नोट चलता है ना वैसे उस जमाने में जाली हदीश चल लही थी जाली हदीश कहा अली के बारे में कहा अली के अतने फजाइल और कमालात सच्चे और जो है नभी के जबान से जारी हुए है फजाइल उसके गढ़े जाते हैं जिसका कोई फजाइल ना हो आली के इतने सचे पजाल हैं कि गढ़ने की जरूरत ही नहीं है एक सलवाद भेजिए कि महम्मद वाले महम्मद भाद अर उसको इतना मारा इतना मारा कि वो दुनिया से रुखसत हो गया इसी जुर्म में और वहाँ दफन भी नहीं होने दिया मक्के में दफन किया गया तो इतना जो है मसलां कितने फजाईल कम किये गए घटाए गए च्छिपाए गए लकिन नहीं हकीकत और हक जो है वो च्छिपता नहीं है कितने सादा दुनिया में मारे गए आज भी जो है हर जगा हर शहर हर कलिए हर कूचे में नजर आ रहे हैं सादा हैं है ना नजर आ रहे हैं नहीं नजर आ रहे हैं कितने मारे गए हर दौर में गटल कीए गए हर दौर में मारे गए हक को दवाया गया लकिन हक इसको नहीं कहते हैं जो दब जाए हक तो खुद बढ़ता है खुद बखुद बोलता है इनल्ला हुआ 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 ह तब भी कोई इसर नहीं, जाती फजाइल और कमालात हैं, अली के, एक एक रात में मौला ए काइनात फर्माते हैं, कि एक एक रात में, खुदा बंदे आलम ने मुझे सत्र सत्र फजीलतें अता की हैं, एक दो फजीलत नहीं हैं, फजीलतों के समंदर हैं, अली, अली की जात, अली की कुन, अली की हकीकत कोई बयान नहीं कर दकता है, ना मारफत उनकी पाक नसब, पाक तीनत अली के पदाइल को सुनता है दलील है जाविर इबने अब्दुल्लाह अंसारी जाविर इबने अब्दुल्लाह अंसारी कहते है कि हमारे खांदान में जब कोई बच्चा पैदा होता था तो हम लोग कैसे पहचान करते थे कि हरामी है कि हलाली तो का हम लेके जाते थे बच्चे को और खड़े हो जाते थे और जब अली उदर ते गुजरते थे तो उसके चेहरे का रुख करते थे तो बच्चा मुस्कुरा देता था तो हम समझ जाते थे कि ये पाक तीनत है पाक नसब है अब का अजब चेहरा जुख जाए मूँ लटक जाए अली का नाम सुनके या अली मदद कहके जिसका मूँ लटक जाए तो उसी फेरिस्त में है वो जिसमे जनाब अबु जनाब अब्दुल्लह अबने जाबिर अब्दुलह अनसारी ने जो पहचान बताई है जाबिर तुम खुश गौसमत हो तुम ली के जमाने में थे अली मौजूद थे ऐसा दौर देखा ली के सूरत देखकर दिखा कर पता लगा लेते थे अरे हम को वो कोई मेयार बता दो हम कैसे पहचाने कि कौन बदनसब है कौन अच्छा नसब, बेधरे नसब, तयब नसब है कहा परीशान होने की जरूरत नहीं है जिकर अली करके देख लेना जिसके चेरे मुस्कुरा उठे वो पाक नसब है एक तलवाद भेजेगा, महम्मद वाले महम्मद पर वो पाक नसब है, वो तयब नसब है जिकर अली करना पहचान हो जाएगी अगर मु लटक जाए तो समझ लेना खुश हो जाए तो समझ लेना कि ये पाक है, पाकिजा है अली का चाएने वाला अगर खुद मौला फरमाते है कि अगर मेरी महब्बत अपने दिल में उसकी ठंडक महसूस करना तो अपनी मा के लिए दुआ करना कि तुमारी मा जो है वो पाकिजा है तयबा है, ताहरा है बेतरीन खातून है कि जिसने तुमको अली की महब्बत अता की है पाक नसब हो तुम किसे के कहने की जरूरत नहीं है अली की महब्बत अगर दिल में महसूस हो रही है ठंडक उसकी तो यकीन वो पाक नसब है चलवा भेजिए मौम्मद वाले मौम्मद ये हैं अली अली की जात हली के फजाइल और कमालाथ कोई नहीं बयान करते कितनी किताबें लिखी गई मौला काइनात के फजाइल में कितनी किताबें तहरीर की गई जो किताब आप उठाएंगे आपको नए गोशे नए फजाइल मौजज़ा है वाके ने मौज़ा है इतने फदाइल और कमालात किसी के नहीं है जितना मौला एक काइनात के है नभी ने ऐसे थोड़ी कह दिया कि जो है तमाम अश्जार कलम हो जाएं समंदर से आही हो जाएं जिन्नात इनसान मिलकर लिखें तो अली के फदाइल को नहीं लिख सकते यह ऐसा नहीं है यह कोई मौबालगा आराई नहीं है हकीकत है नहीं लिख सकते लोग अली के फदाइल और कमालात को अली के फदाइल और कमालात को शुमार नहीं किया जा सकता है इतने फदाइल इतने कमालात तीन सो आयतें कुरान में मौला एक काइनात के ख़िदा पड़ रही है कुरान अल्ला की किताब है पाकिजा किताब है कुरान के आलिम भी वही है कोई आलिम भी नहीं है अमन अन्दू इल्म किताब के हामिल ये है पूरी किताब का इल्म इनके पास है आलिमें कुरान है इनके इल्म की इंतिया नहीं है खलील नही बहुत बड़ा आलिम गुजरा है उसने कहा अली दुनिया के सबसे बड़े आलिम है तो लोगों ने कहा कि तुम्हारे पाद दलील क्या है का दलील बहुत आसान सी है का क्या दलील का बात इतनी आसान है कि सबस्मझें का क्या का पूरी दुनिया का अली से सवाल करना और अली का किसी से सवाल ना करना यही दलील है कि अली सबसे बड़े आलिम है एक सल्वाद भीजेगा मुहम्मद वाले मुहम्मद है ना बई किसी सवाल किया है मौला ने किसी से नहीं सलूनी जलूनी खबला अनत अपकेदूनी पूछो क्या पूछना चाहते हो सलूनी के दावा किसी नहीं किया है सिर्फ रसूल इसलाम ने किया है और मुला काइनात ने किया है और एक आदमी और किये था एक अलिम किये था उसने कहा सलूनी सलूनी जो कुछ पूचना है पूच लो तो एक आवरत खड़ी हो गई कहने लगी एक सवाल में पूच रही हूं तुम से कास सलमान मदाइन में वफात पाए मदाइन और मदीने में हजारों किलो मीडर का फासला और हजरत अस्मान मदीने में वफात पाए अली मदाइन सलमान की नमाज पढ़ाने पहुँच गए और खलीफ सुम की नमाज क्यों नहीं पढ़ाई चक्रा गया मौलाना, सलूनी का दावा किये था पूछो क्या पूछना चाहते हो, बहुत बड़ा दावा है ये अभी एक लड़का मैं सलूनी यहीं से कहे दूँ हूँ, एक बच्चा खड़ा हो जाए, एक सवाल पूछ लेगा मुझसे सारी पूल खुल जाएगी, कितने बड़े आलिम हैं हम मैं कहे दूँ, बहुत नमाज पढ़ता हूँ, मान लेंगे आप, रोजा रखता हूँ, मान लेंगे मैं कहूँ, पूरी तनखा गरीबों में बांट देता हूँ, आप मान लेंगे लेकिन अभी कहे दू, सलूनी, सलूनी, एक बच्चा खड़ा हूँ और एक सवाल मुझसे पूछे और ना बता पहूँगा, सारा भरम खुल जाएगा, तो उसने दावा तो कर दिया, जवाब आता नहीं, तक क्या बताते कहने लगे, अगर तू, अपने शोहर के जाज़त से घर से आई है, तो शोहर पर लानाथ, अगर खुद से आई है, तो तुझ पर लानाथ, तो फिर पल्टा मारा उस अवरत ने, का आई सलूनी का दावा करने रने वाले, ये बता, जंग जमल में जो आई थी, वो खुद से आई थी, कि नभी की अजाज़त से आई थी, फसाया, चकरा गया मौलवी, सलूनी का दावा, मुश्किल दावा है, नहीं करदगता कोई, सलूनी का वही दावा करता है, कि कल इल्म हो, इल्म का मरकज, इल्म का महवर, इल्म का सरचश्मा, सबसे पहले अल्लाह शुर हैं अमान तीन बात अलग अलग सबसे पहले सबसे पहले एक ही पहले होगी दो बाद होंगी का नहीं तौमारे समझ मेंbas ही आ रहा है माना एक है, मिजदाक एक है, मफूम एक है, वो नभी है, वो अली है सबसे पहले, इल्म का सरचश्मा है, इल्म का मलजा और मावा है अली ये वली हुज्जत खुदा है कोई सवाल ऐसा नहीं है जिसका जवाब अली के बाद नहो रसूल ने दावा किया, कुछ लोग आए कहने लगे, या नभी अला मेरा नसब बताईए नभी नसब बतादिया, बैट गए, मू लटका गए, का हमारा नसब बताईए, उनका भी बतादिया, वो भी मू लटक गया तिसरा आया उसने का नभी अला मेरा बताईए असब नसब नभी ने उसका भी नसब बता दिया उनका भी मू लटक गया एक बुजर्ग के पेड़ में दर्द शुरू हुआ उन्होंने का या रभी अला बस करिये सबकी पूल खुलती जा रही है सल्वाद भीजिए मुहम्मदवाल सलूनी सलूनी पूछो क्या पूछना चाहते हो मजद النभी में नभी बैठे हुए है एक मरतबा मन नभी की निगा होना देखा एक औरत उसके आगोश में बच्चा एक शक्स उसके पीछे शम्शीर बराहना तलवार लिये हुए दोड़ा रहा है वो औरत नभी की पना में आ गई या नभी अल्ला मेरी जान बचाईए या नभी अल्ला मेरी जान बचाईए नभी ने जवान को रोका रुग जा काब बिन लहे रुग जा रुग जा थम जा रुग गया का तलवार नीची कर तलवार नीची कर का चाँआ को या नभी अल्ला ये बच्चा ये मेरी जाजा है ये बच्चा देखिये कैसा है मैं गोरा, चिट्टा, हसीन, बजी, चेहरा मेरा मेरी अवरत भी सूरत शकल की ठीक इसकी आगोश में हबशी है हबशी हबशी पैदा हुआ है का आप बिल्लहे क्या हो गया का नभी अल्ला हरामी है ये एक मरतबा नभी ने हुक्म दिया उस वरत से बच्चे को छोड़ दे बच्चे को छोड़ दिया नभी ने अवरत ने छोड़ दिया नभी अल्ला ने बच्चे को इशारा किया बैठ जा बैठ गया नभी ने का खड़ा हो जा खड़ा हो गया नभी ने का बैठ जा बच्चा बैठ गया फिर बच्चे दे इशारा किया नभी ने निये ये हलाली है, ये मेरी इतायात कर रहा है, जो मेरी इतायात करे वो हलाली बच्चा है। कह तेरे सतर पुश्ट पहले तेरे खांदान में है तेरा दादा इसी की शकल का था। एक सलवाद बेज़ें को अ आले मुम्मद भाल, लब मुसलमें के दे, कि लोग अ भेनिए नमी यमे अग्यर नहीं जानते थे. मॉलवी यम मेगऩं जानता है, नमी यमेखं ग्यरब नहीं जानता है। नमी यमेखंद्य खेश्य। सत्र कि बातें बता रहे हैं। नभी अल्ला इल्म गयb नहीं जानते थे, मौलवी जानता है, यह दोवा तावेद गंडा करने वाला मौलवी यह जानता है, इल्म गयb, नभी अल्ला नहीं जानते थे, का नभी हम जैसे है नभी तुम जैसे कहा पागल दीमाना सिड़ी हो नभी तुम जैसे कैसे हो सकता है तुम्हारे पास मलकुन मौत आते हैं नभी के पास जिबरील अमीन आते हैं तुम्में और यही फर्क है नभी में कैसे हो सकता मुसल्मानों करान भी नहीं पढ़ते हो तुम जा करान पढ़ो और देखो या निसान नभी लस्तुना कादिम मिनन निसा ऐ नभी की बीबी ओ तुम आम औरत नहीं रह गई हो तुम अब आम औरत नहीं हो हरम नभूत में आ गई हो हरम रसालत में आ गई हो अब तुम्हारा वो मरतबा नहीं है आम आरतों वाला तुम्हारी इजद बढ़ गई तुम्हारी तुकिर बढ़ गई या निसान नवी लस्तुना काहदिम्मिनन निसा नभी की अजवाज अब आम आरत नहीं रह गई हो अरे मुसल्मानों जब एक आरत दूसरे के घर से आकर नभी के घर में आम आरत नहीं रह जाती तो नभी तुम जैसा कैसे हो जाएगा एक सल्वा भेजिए को महम्मद वाले महम्मद नहीं हो सकता है ना नभी ना अली अली और नभी को नहीं पैचान सकते हो नभी को पहचाना अली ने अली को पहचाना नभी ने खदा को पहचाना अली ने अलन नभी ने किसी और ने नहीं पहचाना सिर्फ और सिर्फ अल्ला को किसी ने पहचाना तो दो शक्सियतें दो शक्सियतों को किसी ने नहीं पहचाना या ल्ला ने या रसूल ने या आली ने या ल्ला ने एक शलवाद भेजे गार मामध आहल अलीम आई बाहद का मकाبला आहल अलीम बाहेत कौन है दिन के महाफ़ महला ली चले गए पूरी नसल तयार कर गए इसलाम की हवादत की खाथिर पूरी नसल बें मदलूम अमाम ने क्यों किया मेरे नाना की सुन्ट मर गई है बसरे वालों को हुसाइन ने खद लिका नाना की सुन्ट मर नहीं रही है मर गई है रसूल की सुन्ट क्या थी रोजा नमाजाद जकात खेराद खुम दिन इसलाम साब मिठ चुका है बिदाद जिन्दा हो गई है खुराफात आ गई दिन में इसलिए हुसाइन कयाम कर रहे हैं वाकियान इनकाना दीनो मुहम्मद नम यस्तकिम इल्ला बेकतली पया स्यूफ खुजूनी आमर नाना के दीन अगर तू नहीं बसकता तल्वारो आओ हुसाइन का गला हाजिर है तल्वारो आओ हुसाइन का जिसम हाजिर है ये कौन आवाज दे रहा है ये हुसाइन आवाज दे रहे है रसूल दुनिया से जा रहे है करवलाई लाल सामने बैठा है नाना की आँखों से आँसु जा रही है ना, ना, रोने का क्या सबब है मेरे लाल हुसे, मेरा दीन मिट रहा है हुसे, तड़प जाते है, ना, ना हुसे, आपके दीन को बचाएगा का कैसे बचेगा का अपनी जान गुर्बान करदेंगे का दीनना बचाताब का अबज़ के बादू हाजिर है का दीन नबचाताब का अली अक्बर का कलेजा हाजिर है का दीन नबचाताब का शचमाई की खुर्वानी का दीन नबचाताब का पूरा कुन्बा लुटा दूंगा अज्जा अख्रवा अंसार चाहने वालों को मेरे नाना लुटा दूंगा कहा हुसाइन तमाम कुर्वानियों के बाद दीन नवचा तब क्या होगा रवायत और मक्तल लिखते हैं हुसाइन खामोश हो जाते हैं एक बच्ची चादर ततहीर में लिपती हुई आई और कहती है भईया हुसाइन बोलते क्यू नहीं हो जानब अपनी चादर दे देगी अरे भाई और बहनों ने दीन के बचाने की जमानत ली उसी दीन को बचाने के लिए हुसाइन अठाइस रजब को निकले अठाइस रजब को हुसाइन निकले कि एक सुरुखसत हो रहे हैं नानी अम्ह सलमा की खदमत में आए नानी अम्ह एराग जा रहा हूँ का मेरे लाल हुसाइन क्या नाना से अजादत ले ली का हाँ नाना से अजादत ले ली का हुसाइन करवला जा रहे हो का हाँ नानी अम्हा का करवला जा रहे हो का हाँ नानी अम्हा का कूफेवालों ने तेरे बाप और भाई से वफा नहीं किया, मेरे लाल, का नानी अमा करवला जाना है, करवला कर रुक एा है, जनाव एमिस सिल्मा फर्माप परमाती हुश्य हुसें एक वाकिया बताउं तुझे, का हा नानी अमा बताईए, का तुछ gdzieś kulla था, तेरा नाना एक सफर पे गया था सफर से वापस आया सफर से आने के बाद मुझे को हुक्म दिया अमे सल्मा हुजरे का दर्वाजा बन कर दो और कोई मुझे से मिलने ना आए जो भी आए उसके वापस कर देना और कह देना आज रसूल बहुत ठके हुए है आज किसी से नहीं मिलेंगे काम दर्वाजे बेड़ गई असाब आते रहे वापस करती रही असाब आते रहे उनको मना करती रही इतने मेरी निगाहों ने देखा तू भी दोड़ा हुआ आया दर्वाजे की तरह बढ़ा मैंने तुझे पकड़ा हुसाइन तेरे नाना ने मना किया है तू एक मरतबा घुसे में आकर कहता है मुझे भी मना किया है काहा तुझे भी मना किया है तू रोता हुआ वापस जाने लगता है एक मरतबा मेरी निगाहों ने देखा रसूल के हुजरे के दरोजा कुला और सर बरहना पाबरहना रसूल दोड़े अरे उम्म सल्मा तूने क्या घजब कर दिया हुसैन को रुला दिया हुसैन रोते हैं जमीन रोती है हुसैन रोते हैं आसमान रोता है हुसाइन रोते हैं मलाइक रोते हैं हुसाइन रोते हैं तमाम काइनात रोती है अज्रुकमल ल्ला मदलूम करवला हुसाइन इबन अली एक बहन एक भाई करवला के जंग के पाते करवला के जंग के दो बाब है एक بाब का नाम हुसैन है और एक बाब का नाम सेheenब है जनाबे जीन ले जो कुर्वानी ती ए जो इसार जो मसाविर दुनिया के किसी शख्स ने बरदाश नहीं किया है अजरकुमलल्लाह धुसैन मुद्लूम दो महर्म को करवला के मैदान में एक बस्ती बसाते हैं बसी हुसैन की बस्ती उजडगी कैसी कैसी करवानी दी है मेरे मौलाने हम शबी है पयंबर अलिए अकबर अलिए अकबर को आप जानते है कौ центр जैसे जदाव अबास मौला र काइनात की दुआओं का नतीजा थे ऐसे ही जनाब अली अकबर हुसाइन की दुआओं का नतीजा थे जब हुसाइन को नाना का फिराख सताने लगा जब हुसाइन को नाना की जुदाई सताने लगी तो आगए रोजे रसूल में दोनों हाथों को बुलंद किया पालने वाले मुझे एक ऐसा बेटा दे दे जो मेरे नाना से मुशावे हो सीरत में सूरत में रफ्तार में गुफ्तार में हुसाइन की दुआ बाब यजाबस से ठकराई अल्ला ने एक बेटा दिया जो बेहने ही रसूल की सीरत था रसूल की सूरत था रफ्तार में गुफ्तार में यकीनन बिलकुल रसूल की तरह थे एक वाकिया खत्म दुआ एक अद्धाती अरब आया मदिने जो इसाई है आया और आने के बाद मस्जिद नभी में पहुँचा का मुसल्मानों का रसूल क्या मौजूद है लोगों ने का रसूल दुनिया से जा चुके है का मैं तो कलमा पढ़ने के लिए आया था और चाहा था कि मिलूँ और उनके हाथों पर कलमा पढ़ूँ मैंने उनको खाब में देखा है और मैं उन पर एमान लाना चाहता हूँ खाब में देखकर मैं जो हूँ उनका गिर्वीदा हो गया उनका दिल्दादा हो गया इसलिए मैं मदीने आया हूँ और चायता हूँ कि उनकी जारत हो जाए लोगों ने का वो तो दुनिया से चले गए का उनके घर में कोई है का उनका एक निवासा है जिसका नाम हुसैन है महले बनी हाशिम में रहता है मजद नभी के बगल में है जाओ और जाकर मिलो फला जगा उनका धरवाजा है आया हुसैन के धरवाजे पर दकुल बाब करता है मौला हुसैन बाहर निकले एक मरतबा पूछता है क्या परदंद रसूल का घर यही है नवासे रसूल का घर यही है का हाँ परदंद रसूल का घर यही है का एडरे से पता यह दिया गया है का एडरे से पता बिल्कुल सही है क्यों आया है का मदीने आया था रसूल की जारत को रसूल दुनिया से रुखसत हो चुके है एमान लाने के लिए आया था रसूल मिले नहीं अब मैं चाहा मैंने चाहा कि आपकी जारत कर लूँ आपको देख लूँ कम से कम आपकी जारत हो जाए एक मरतबा हुसाइन कहते हैं ऐ आने वाले महमान बैठो बैठ गया एक मरतबा हुसैन आवाज देते हैं मेरे लाल अली अक्बार जरा बाहर आओ अली अक्बार बाहर आओ हुसैन के गर का दर्वाजा खुला ये दियाती अरब कभी उड़ता है कभी बैठता है कभी उड़ता है कईता है अल्ला हुआ अक्बार हुसैन ने पूछा आने वाले अराब क्या हो गया कारे ना पूछिए फर्जन्द रसूल ये तो वही जमान है जिसको मैंने खाब में देखा है ये वही शखस है कि जिसको मैंने खाब के अंदर देखा है ये तो रसूल है ये तो रसूल है ये तो रसूल है ये पेगंबर है अजरुकुमल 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 उठा कर दौा मांग रहे हैं, पालने वाले मेरे लाल की खेर हो, एक मरतबा मैदाने खताल से आवाज आई, या बता हो अद्रिकनी, बाबा मेरी मदद को आई, अरे हुसैन गोडे पर बैट कर दोडे, रावी कहता है, कि मैंने दो मनजर देखा, एक बीबी खेमे से निकली, गोडे से चले, लेकिन बीबी लाशे अकबर पे पहुच गई, हुसैन ना पहुचे, अरे गोडे से चाने वाला पहले पहुचना चाहिए, पैदल चलने वाला बात में पहुचना चाहिए, बीबी खेमे पहले आ गई, हुसैन ना पहुचे, रवायत में आगे बढ़कर सहा परिशान होने की जरूरत नहीं जब लाशे अकबर थोड़ी दूर रह गया तो मेरा मौला खश्का कार गोड़े से जमीन पर आ गया बहन पहले पहुंची ताकि बाई को दिलासा दे एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह अखलास की तिलावत फर्मा कर जनाब नासिर हुसैन साहम मरहूम इबने वालिद का नाम यावर हुसैन नासिर हुसैन साहम मरहूम इबने यावर हुसैन साहम की रूप को इसाल पर आ अजर्ड पार्ण सिर्ड अढोड एद रग्धान में आपकातोन है जा ए जा सेंज जा झा है मादर को उसकी शकल दिखा अक्बर की लाश कैसे उठाए जईफबाब मादर को उसकी शकल दिखा अक्बर की लाश कैसे उठाए जईफबाब जखमों से चूर चूर हुआ मजबूर हो गया है मुहम्मद का नूरें तो ही बता दे कर बो बला क्या करे हुशें कब तक यहां पे ठो करे खाए जईफबाब अक्बर की लाश कैसे उठाए जईफबाब अक्बर की लाश कैसे उठाए जईफबाब बर्ची की एक आनी जो कले जे में रहे गई करियल जवां के सीने से बर्ची निकाल ले मुदाद करने आए हैं मुश्किल कुशाली कैसे कले जा उनु को दिखाए जईफबाब अक्बर की लाश कैसे उठाए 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 जईफबाब तूटी हुई कामर है सांभर ना मुहाल है ऐसे में दो कदम भी तो चलना मुहाल है बदले इरादा कैसे बदल ना मुहाल है किस तर हमा को शकल दिखाए जईफबा बाबक बखर किलाशी पैसे उटाएए जईफबा बाबक बखर किलाशी पैसे उटाएए जईफबा इस भी शेष्र खातम है कैसे बखराएए जफ़ राझाएबा प्यासा है मेरा लाल तुझे कुछ ख्याल है सूरत में शकल में ये नबी की मिशाल है करियल जमा है उमर भी आठारा साल है इस उमर में तो दू लाबा नाए जईफ बापक आखिर बन मुला कर नादरा आगए प्यासि पैसे उठाए जईफ बापक बर जईफ बापक बर जईफ बापक बर सातर जवान बूड़ों के लाशे उठा चुके असगर के जैसा चांद जमी में छुपा चुके अबास तेरे बाद बहुत ताने खा चुके किस तरह दिल की आग बुझाए जईफ बापक मक्ता में आतरां जाहने तरे मुलाथ के जैसे अटाए जईफ बापक बर कि लाशे जईफ बापक बर कि लाशे जईफ बापक शोरत ये है हुसें ने गरीब बुलवतन की बार शेहजाद सोच सोच के रोती है काइनाद दिल को हिलाए देते हैं पुर दर्दवा के आद है में पे जा के बाचों को लाए जाए जाए फुबाद पक परे खिलाश कैसे उटाए जाए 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 खुबाद रत बरे खिलाश कैसे उटाए जाए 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 जुबाद फ्राए जिया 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 असलाम अलेक या मुला या अबूल फजिल अबास अबना मीरल मुमनीन वबना सीद वसीन अब जमी शोजाय कर्बला वसिरान कर्बला वर्हमत अल्लाहे वबरकातु